हेलो हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हो आप सारे के सारे बच्चे? मैं उम्मीद करता हूं आप सारे के सारे बच्चे एकदम स्वस्थ होंगे और एकदम मस्त होंगे। और अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो, JEE मेंस की तैयारी कर रहे हो, तो एक डिफरेंट अप्रोच के अंदर मैं यहाँ पर लेक्चर्स डाल रहा हूँ पूरी की पूरी सीक्वेंस के अंदर, जिसमें आपकी जो मेन प्रॉब्लम है कि सर हमें फिजिक्स समझ में आती है बट हमें न्यूमेरिकल्स नहीं बनते, उसके ऊपर हम डायरेक्ट अटैक कर रहे हैं। मेरा जो पढ़ाने का तरीका है वो आपको जो फिजिक्स के कॉन्सेप्ट है उनको हथियारों की तरह देखना सिखाएगा। और हर हथियार के बारे में सिर्फ दो चीज़ें जानना ज़रूरी होती है, उसे कब चलाना है, किस पर चलाना है और उसे किस तरीके से चलाना है। तो मेरी जो यूनिक अप्रोच है वो आपको इन लेक्चर्स के अंदर मिलेगी और उस अप्रोच से अगर आप फिजिक्स को पढ़ोगे तो जो आपकी लंबी प्रॉब्लम थी फिजिक्स की कि सर हर बार केमिस्ट्री में अच्छे नंबर आ गए, बायो में अच्छे आ गए, बट फिजिक्स बनी नहीं, वो प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा एंड डेफिनेटली आप इस बार सिलेक्शन ले लोगे। ये है हमारे इन लेक्चर्स का टारगेट। तो इस सीरीज में आज हम पहुंच चुके हैं हमारे चैप्टर नंबर 4 kinematics का लेक्चर नंबर 5। अब इससे पहले हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली। देखो, हमने बहुत अच्छे से displacement के बारे में, distace, speed, velocity, acceleration, इन सब के बारे में पढ़ा। एज अ फिजिकल क्वांटिटी इनको किस तरीके से डिफाइन किया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की प्रॉब्लम्स करी। फिर हम थोड़ा बहुत आगे बढ़े, हमने पढ़ा किसके बारे में, हमने use of calculus and use of graph, calculus और ग्राफ का जो यूज है उसको हमने और अच्छे से समझा, क्योंकि बच्चे डरते हैं इससे। तो मैंने इन जनरल, चाहे velocity किसी भी चीज के ऊपर डिपेंड करे, acceleration किसी भी चीज के ऊपर डिपेंड करे, किसी का भी ग्राफ दिया हुआ हो, कैसा भी क्वेश्चन पूछा जाए, ऐसी आपको ढेर सारी प्रॉब्लम्स मैंने सॉल्व करवाई और मैंने उनका स्टेप बाय स्टेप आपको मेथड बताया कि आपको किस तरीके से वर्कआउट करना है। फिर हमने एक स्पेसिफिक केस को पकड़ा जिसमें हमने motion in straight line with constant acceleration के बारे में बात करी और इसका सबसे परफेक्ट एग्जांपल था motion under gravity, क्योंकि जब आप किसी चीज को ऊपर फेंकते हो या ड्रॉप करते हो तो जो gravitational acceleration वर्क करता है वो कांस्टेंट होता है, फिक्स्ड होता है, उसकी डायरेक्शन भी चेंज नहीं होती, उसका मैग्नीट्यूड भी चेंज नहीं होता, राइट। तो जो इंटरेस्ट था चैप्टर का वो बढ़ता जा रहा है, मतलब अच्छी अच्छी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। आज इस लेक्चर के अंदर, वैसे तो मैं इस लेक्चर को स्पेशल लेक्चर बना के सिर्फ वेबसाइट के ऊपर डालने वाला था, बट इस लेक्चर के थ्रू आपको पता चलेगा कि मैं स्पेशल लेक्चर्स के अंदर क्या करवाता हूँ। क्यों मैं ये बोलता हूँ कि यार स्पेशल लेक्चर्स सिर्फ और सिर्फ वेबसाइट वाले बच्चों को मिलने चाहिए, क्योंकि इन स्पेशल लेक्चर्स के अंदर आपको हो सकता है कि मैं बहुत अच्छे प्रॉब्लम्स के थ्रू कॉन्सेप्ट सिखाने की कोशिश करता हूं, तो आपको अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हुए, डीपीपीज वगैरह सॉल्व नहीं करी हुई, तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम है। फिर क्या होता है, यूट्यूब पे बच्चों को प्रॉब्लम आती है तो वो खुद को तो ब्लेम करते नहीं है, वो लेक्चरर को या लेक्चर को ब्लेम कर देते हैं, डिसलाइक वगैरह कर देते हैं। तो उससे थोड़ा सा मतलब अपन बचाना चाहते हैं अपने कंटेंट को, इसलिए इस तरीके के जो डिटेल्ड डेप्थ वाले लेक्चर्स होते हैं मैं उनको सिर्फ वेबसाइट के ऊपर डालता हूँ। जस्ट केवल और केवल आज इसलिए इस लेक्चर को मैं यूट्यूब के ऊपर डाल रहा हूँ ताकि बच्चों को समय समय पर पता चले कि स्पेशल लेक्चर में क्या होता है, कैसे सर प्रॉब्लम्स के थ्रू हथियारों को चलाना, कॉन्सेप्ट्स को चलाना सिखाते हैं, ठीक है ना। तो आज भी हम क्या करेंगे इस लेक्चर में, हम लोग सबसे पहले तो motion under gravity की कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स लेंगे। तो जहां पर हमने पिछला लेक्चर छोड़ा था, मैंने आपको तीन कंडीशंस बताई थी और तीन अलग अलग कॉन्टेक्स्ट बताए थे, लेकिन मैंने बताया था प्रॉब्लम तीनों कंडीशंस में सेम है और आप सेम फार्मूला यूज कर सकते हो। तो वहीं से हम लोग आज के लेक्चर को पिक करेंगे और कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स लेंगे motion under gravity की। Then we will talk about problems based on equations of motion, मतलब और भी कई सिनेरियो है जैसे कार के ऊपर ब्रेक लगना and so on and so on, उनमें भी हम लोग equation of motion को यूज करते हैं। तो वर्कड आउट एग्जांपल्स के थ्रू हम लोग आज ये सीखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे <clears throat> ये भी पूछते रहते हैं कि सर आपके जो लेक्चर्स हैं पूरे सारे के सारे लेक्चर्स, मतलब यूट्यूब पर जो आ रहे हैं, जो स्पेशल लेक्चर्स है, जो होमवर्क सोल्यूशन है, एवरीथिंग, वो हमें कहाँ पर मिलेगा, PDF हमें कहाँ पर मिलेगी, और सबसे इंपॉर्टेंट जिसकी आप बार बार बात करते हो, DPPs हमें कहाँ पर मिलेंगी। क्योंकि जिस टीचर से आप पढ़ रहे हो, जिस टीचर से आप कनेक्ट कर रहे हो, वो टीचर अपने लेक्चर्स के हिसाब से जैसे वो सीक्वेंस में पढ़ा रहा है उसी सीक्वेंस में वो प्रॉब्लम्स भी डिजाइन करता है या प्रॉब्लम्स को कलेक्ट करता है और इन फॉर्म ऑफ DPP आपको देता है ताकि आप उन प्रॉब्लम्स को खुद से सॉल्व करो और आपका कॉन्फिडेंस बढ़े। अब ये सारी चीज़ें यूट्यूब पर पॉसिबल नहीं है, तो बच्चों को एक डिस्ट्रैक्शन फ्री माहौल मिल जाए और मैं सारी की सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा पाऊँ, इसलिए मैंने अपनी वेबसाइट बना रखी है www.physicsman.in। तो आप इस वेबसाइट को एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना, इस पर आपको ये सारी की सारी चीज़ें मिल जाएगी एक बहुत ही अच्छे सीक्वेंस में और बहुत अरेंज्ड मैनर के अंदर, तो आपको बहुत बेनिफिट होगा सच में। अगर शांति से डिस्ट्रैक्शन फ्री माहौल में पढ़ना चाहते हो तो this website will help you a lot. मैं आपको गारंटी देता हूँ सिलेक्शन की, अगर आपने मेरा पूरा मेथड फॉलो कर लिया आपको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। अब इससे ज़्यादा तो क्या ही चाहते हो आप, ठीक है। तो चलो ठीक है, ये भी मैंने बता दिया। I hope आप में से हो सकता है बहुत सारे बच्चों को ना पता हो। अब अपन चलते हैं हमारे लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो मैंने कल जो लास्ट लेक्चर था उसमें तीन कंडीशंस बताई थी। पहली कंडीशन कि आपने किसी हाइट से किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंका है तो वो ऊपर जाके मैक्सिमम हाइट तक जाके वापस से नीचे आएगा, जस्ट कॉर्नर से फेंका है तो जमीन पर आके धड़ाम से गिरेगा। या फिर कोई गुब्बारा है वो खुद यू speed से ऊपर जा रहा है, तुमने उस गुब्बारे में से किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया है, ऑल्दो तुमने ड्रॉप किया है बट फिर भी उसकी इनिशियल velocity जीरो नहीं होगी, उसकी इनिशियल velocity वही होगी जो गुब्बारे की है। तो इसमें भी आप देखोगे इनिशियल velocity u है ऊपर, h हाइट पर है ऑलरेडी गुब्बारा, तो सेम motion होगी कि ये ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा मैक्सिमम हाइट तक जाके फिर वापस से आएगा for an observer in ground frame of reference. कोई अगर जमीन पे खड़ा होकर देख रहा है तो उसको ऐसी motion नजर आएगी, बिल्कुल सेम हो गई। और तीसरा कि मान लो कोई रॉकेट है, अब ये रॉकेट रवाना होता है यहाँ से और जाते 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 एच हाइट तक यू velocity गेन कर लेता है, फ्यूल की वजह से फ्यूल बर्न हो रहा है, और एच हाइट तक चला जाता है। अब अचानक से इसका फ्यूल खत्म हो गया। अगर फ्यूल खत्म हो गया तो अब रॉकेट के अंदर से जो फोर्स लग रहा था, एग्जॉस्ट फोर्स बोलते हैं अपन उसको, या अपन उसको अपथ्रस्ट फोर्स बोल सकते हैं, तो वो लगना बंद हो गया और अब सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। तो वही वाली सिचुएशन आ गई ना कि कोई ऑब्जेक्ट है, इनिशियल speed यू है, ऑलरेडी एच हाइट पर है और gravitational acceleration लग रहा है, तो ये जाएगा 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 अपनी मैक्सिमम हाइट तक और फिर वापस से लौट आएगा और जमीन पे धड़ाम से गिरेगा। तीन अलग अलग context, and this is the beauty of these lectures, क्योंकि अगर आप मेरे साथ फिजिक्स पढ़ोगे ना, बच्चे बोलते हैं सर आप फिजिक्स को इतना छोटा कैसे बना देते हो, क्योंकि ये जो इनसाइट्स है ना, ये कहीं और नहीं मिलेगी आपको। कि मतलब मैं आपको बताऊंगा कि देखो यार ये प्रॉब्लम दिखने में अलग अलग है, जैसे मैंने वो कार के ऊपर ब्रेक लगाने वाली चीज के बारे में बताया था, लेकिन अगर आप देखोगे ना, आपको कहीं ना कहीं कुछ अंडरलाइंग प्रिंसिपल ऐसा मिलेगा जो कि सारी प्रॉब्लम्स को कनेक्ट कर रहा होगा। जैसे यहां पर मैंने बताया कि इन तीनों ही सिचुएशंस के अंदर अब तुम्हें नहीं लगेगा डिफरेंट है क्योंकि अब तुम मुझसे पढ़ रहे हो, या तो तुमसे पूछा जा सकता है कि बताओ ग्राउंड से मैक्सिमम हाइट कितनी है, तो एच पर तो तुम पहले से ही थे, U square upon two G और चले गए, और टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है, तो मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला भी बताया था, या फिर मैंने बताया था यूजिंग दिस इक्वेशन आप आसानी से क्या कर सकते हो, टाइम कैलकुलेट कर सकते हो। तो अब ये जो तीनों कंडीशंस हैं इनके ऊपर अपन कुछ प्रॉब्लम्स लेते हैं और उनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। यहीं से अपन अपने लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो एक बहुत सिंपल सी प्रॉब्लम लेता हूँ, जस्ट सैंपल प्रॉब्लम है ये, मान लो आप। तो इसमें आपको क्या कहा गया है कि एक बॉल है, ठीक है, उसको आपने थ्रो किया, ठीक है, तो a ball is thrown upwards from a tower of height of height 15 meter with speed 10 meter per second, ठीक। तो प्रॉब्लम हमारे डोमेन में इतना तो हमें पता पड़ ही गया, ठीक है। आपसे क्या क्या पूछा जा सकता है, आपसे पूछा जा सकता है फाइंड, ठीक है, एक तो पूछा जा सकता है आपसे maximum height from the tower, ठीक है, ठीक है। दूसरा पूछा जा सकता है आपसे maximum height from the ground, ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। तो एक निकाल लिया तो दूसरा आ ही जाएगा। तीसरा आपसे पूछा जा सकता है time to reach top most point. चौथा पूछा जा सकता है time to strike ग्राउंड, ये आपसे पूछा जा सकता है। और पांचवा टोटल displacement आपसे पूछा जा सकता है। बहुत छोटी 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 बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर बनाई जा सकती है। अब ध्यान से सीखना यहाँ पर क्या है। तो सिचुएशन तो वही वाली है कि हम एक टावर पर खड़े हैं और कॉर्नर पे से हमने एक बॉल को फेंका है, ठीक। अब यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं कि ये अगर हमारा टावर है, ठीक है, दिस इज our tower, ठीक है, इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट दे रखी है आपको 15 मीटर, 15 मीटर आपको हाइट दे रखी है। और यहाँ से आपने किसी बॉल को फेंका, कितनी speed से फेंका आपने, आपने u is equal to 10 metre per second की speed से फेंका। तो यहाँ से आगे की प्रॉब्लम तो हमें पता है कि किसी ऑब्जेक्ट को u speed से फेंकते हैं तो कितनी हाइट तक जाता है, हमें पता है वो कितनी मैक्सिमम हाइट तक जाता है, तो वो मान लो इस पॉइंट तक चला गया। तो ये जो हाइट है आपकी, ये वाली जो हाइट है, ये हमें पता है कितनी हो जाएगी, ये वाली हाइट हो जाएगी आपकी u square upon two g. Direct formula है हमारे पास में। U स्क्वायर का मतलब 10 का स्क्वायर करोगे तो 100 और 2 मल्टीप्लाइड बाय 10, 0 से 0 चला गया, 5 मीटर हो जाएगी आपकी, तो 5 मीटर और ऊपर चला जाएगा। तो इसका आंसर तो पता पड़ गया कि maximum height from the tower कितना हो जाएगा, 5 मीटर हो जाएगा, टावर से और 5 मीटर ऊपर जाएगा। फिर उसके बाद में क्या हुआ, आपसे पूछा गया maximum height from the ground, तो ग्राउंड से ऑलरेडी तुम टावर पर थे और 5 मीटर चले गए, तो टोटल हाइट कितनी हो गई आपकी, टोटल हाइट हो गई आपकी 5 प्लस 15, कुल मिला के 20 मीटर की हाइट हो गई। और यहां तक पहुंचने में टाइम कितना लगेगा, तो टॉप मोस्ट पॉइंट तक पहुंचने में टाइम लगता है u अपॉन जी, मतलब 10 अपॉन 10, पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, तो ये आ जाएगा 1 सेकेंड। एक सेकेंड बाद में यहां से तुमने फेंका, एक सेकेंड बाद में ये अपने टॉप मोस्ट पॉइंट पर होगा। तो time to reach top most point हो गया आपका 1 सेकेंड, ठीक है। और फिर उसके बाद में ये यू टर्न लेके वापस से आएगा और आते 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 धड़ाम से ये जमीन से टकरा जाएगा। तो जमीन से टकराने का जो टोटल टाइम है वो आप कैसे निकालोगे कि फेंकने के बाद में एक सेकंड तो आपका ऑलरेडी गुजर चुका है, एक सेकंड तो आपका गुजर चुका है, और आप ऑलरेडी कितनी हाइट तक चले गए, 20 मीटर की हाइट तक चले गए। अब आप 20 मीटर की हाइट से किसी चीज को ड्रॉप कर रहे हो, तो ड्रॉप करने पे टाइम कितना लगता है, रूट के अंदर आता है ट्वाइस ऑफ हाइट जिससे आप ड्रॉप कर रहे हो divided by g that is 10, root two h upon g. तो यहाँ पे 0 से 0 चला गया, टू इंटू टू फोर का रूट करोगे तो 2, तो 1 प्लस 2 आंसर कितना आ जाएगा आपका, 3 आ जाएगा। 3 सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा। और रही बात टोटल displacement की, फेंका यहाँ से था और अब यहाँ पर हो जमीन पर, तो यहाँ से यहाँ पर आ गए, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ गए, तो टोटल displacement हो जाएगा आपका माइनस का 15 मीटर। अब ये तो हुआ हमारा स्टेप बाय स्टेप मेथड जिसमें अपन एक एक चीज निकालते आ रहे हैं। कोई अगर हमसे ये डायरेक्ट पूछता कि बताओ टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट या टाइम टू स्ट्राइक ग्राउंड कितना होगा, तो हम डायरेक्ट भी कर सकते थे। ये चीज हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट भी निकाल सकते थे। मैंने क्या बताया था, आप डायरेक्ट इक्वेशन बना लो। क्या करो, displacement कितना हुआ आपका ओवरऑल माइनस फिफ्टीन, तो displacement किसके इक्वल होता है, u टाइम्स t, तो u कितना है plus ten multiplied by t plus, तो यहाँ पर half into acceleration downward direction में, इसलिए नेगेटिव आ जाएगा ओवरऑल, हाफ acceleration हो गया ten multiplied by t square. तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी जिसे हमें सॉल्व करना है। तो ये टू से टेन कट गया फाइव टाइम्स और फाइव से ओवरऑल इक्वेशन कट गई, तो टी स्क्वायर को इधर ले आएंगे तो टी स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पर टू टी बचेगा तो माइनस का टू टी हो जाएगा, और यहाँ पर थ्री बचेगा तो माइनस का थ्री है, इज इक्वल टू जीरो। इसको आप सॉल्व कर सकते हो। सॉल्व कैसे करोगे, तो टी की वैल्यू आ जाएगी माइनस बी, यानी कि प्लस का टू हो जाएगा, फिर प्लस ही लेना है, माइनस तो लेना नहीं है अपनों को, टाइम नेगेटिव हो नहीं सकता, तो प्लस रूट के अंदर आ जाएगा बी स्क्वायर मतलब फोर माइनस फोर ए सी, तो फोर इंटू ए मतलब वन मल्टीप्लाइड बाय सी मतलब माइनस का थ्री, तो फोर ए सी हो जाएगा आपका माइनस का ट्वेल्व, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस ट्वेल्व आ गया है ना। ये तो सॉल्व कर ही लोगे आप, divided by twice of a, बारह और चार सोलह, सोलह का रूट करोगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, चार प्लस दो छः, और छः को जब आप दो से डिवाइड करोगे तो डायरेक्ट भी आपके पास में आंसर आ जाएगा थ्री सेकेंड, डायरेक्ट भी आपके पास में आंसर आ जाएगा थ्री सेकेंड। अब एक इंटरेस्टिंग केस बताता हूं मैं आपको। इंटरेस्टिंग केस ये है कि सर अगर हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते तो अभी तो हमने सिर्फ पॉजिटिव सॉल्यूशन लिया है, इसका एक नेगेटिव सॉल्यूशन भी आता, इसका एक नेगेटिव सॉल्यूशन भी आता। कौन सा वाला, t is equal to, यहां पर आता टू, यहां पर आता माइनस, अंदर b square minus four a c करते, डिवाइडेड बाय टू करते, तो वही चार बचते, चार में से दो गए <clears throat> मतलब बारह और चार सोलह, ठीक है, और तो यहाँ पर आपका चार बचता, तो ऊपर बचता आपका माइनस का टू, माइनस का चार प्लस का दो, माइनस का टू डिवाइडेड बाय टू करते तो माइनस वन सेकेंड भी आता। इसको थोड़ा ध्यान से समझो, अभी तो हमने इसको कंसीडर नहीं किया, बट माइनस वन सेकेंड का मतलब क्या है? मतलब आपने motion यहां से स्टार्ट करी है, यहां से मतलब t is equal to zero आपने इसको लिया है, ठीक है, तो यहां से एक सेकेंड बाद में पार्टिकल यहां पर चला गया और दो सेकेंड लगा के टोटल तीन सेकेंड बाद में यहां पर आ गया।
माइनस वन सेकेंड पर भी पार्टिकल यहां पर होता। कब? अगर हमने motion यहां से स्टार्ट करी होती, अगर हमने मान लो यहां से motion स्टार्ट करी होती, यहां से कुछ speed से फेंका होता और फिर ऑब्जेक्ट यहां तक जाते जाते टेन मीटर पर सेकंड पर आ जाता। भाई ये उस motion का पार्ट है जिसमें तुमने ऑब्जेक्ट को नीचे से फेंका होता कोई और भी ज्यादा speed से, और अल्टीमेटली यहां तक आते आते उसकी speed कितनी हो जाती, टेन, और फिर आगे की motion तो सेम है ही है। तो उस कंडीशन में मतलब ये माइनस वन क्या कहना चाह रहा है कि यहां पर आपका पार्टिकल दो बार होगा, एक तो फेंकने के तीन सेकंड बाद में, और अगर ये motion पहले से चली आ रही है तो फेंकने की एक सेकंड पहले, फेंकने के एक सेकंड पहले। बहुत इंटरेस्टिंग है, इसका मैं यूज बताता हूं आपको कहां पर यूज आ सकता है। हालांकि अभी तो यहां पर तो इसका यूज नहीं था, बट अब मैं इसका एक बहुत स्पेसिफिक यूज बताता हूं, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, उसके अंदर मैं इसका यूज बताता हूं, ठीक है ना। देखो ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कई बार, ठीक है, कि आपने किसी हाइट से फेंका है, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर आपने किसी हाइट से फेंका है, ठीक है, तो ये आपका टावर है, ठीक है, तीन केसेस हैं, ठीक है, ये आपका टावर है, यहां से आपने बॉल को फेंका, किसी speed u के साथ में फेंका, ये ऊपर जाती है और वापस से लौट के आती है और धड़ाम से जाके यहाँ पर टकराती है। तो इसमें जो टाइम लगा उसको इन्होंने नाम दिया है टी वन, कि इस प्रोसेस में जो टाइम लगा वो कितना है, टी वन है। ये हो गया आपका केस नंबर वन, ये हो गया आपका केस नंबर वन, बहुत पॉपुलर प्रॉब्लम है। फिर दूसरे केस में बोलता है कि चलो अब की बार अपन सेम टावर लेते हैं, तो ये सेम टावर है आपका, ठीक है, यहां पर भी हाइट कितनी थी टावर की, एच थी, और इधर भी हाइट कितनी है टावर की, एच ही है, ठीक है। अब की बार आपने क्या करा, ये जो बॉल है ना, इसको इंस्टेड ऑफ यू ऊपर फेंकने के आपने नीचे की तरफ फेंक दिया, सीधा का सीधा यू speed से नीचे की तरफ फेंक दिया, ठीक है। तो नीचे की तरफ फेंक दिया तो ये धड़ाम से आगे यहाँ पर जमीन से टकरा गया, और इस प्रोसेस में जो टाइम लगा उसको इन्होंने नाम दिया है, इस प्रोसेस में जो टाइम लिया उसको नाम दिया इन्होंने टी टू। ये हो गया आपका केस नंबर टू, ठीक है। अब आता है आपका केस नंबर थ्री कि आप क्या करते हो, आपकी बार ना तो ऊपर फेंकते हो ना ही नीचे फेंकते हो, आप सिर्फ और सिर्फ आपने बॉल लिया और इस बॉल को आप क्या कर देते हो, ड्रॉप कर देते हो, जस्ट ड्रॉप कर देते हो। तो ये जीरो velocity से अपनी motion स्टार्ट करता है और जाते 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 धड़ाम से ये जमीन से टकरा जाता है। तो अब आपसे पूछा गया है कि बताओ इस प्रोसेस में जो टाइम टी लगेगा वो कितना होगा, in terms of T one and T two, इसकी वैल्यू कितनी होगी। ये हो गया आपका केस नंबर थ्री।
ये हो गया आपका केस नंबर थ्री। कैसे करोगे? तो आप नोटिस करो, नोटिस करके देखो कि इन तीनों ही पोजीशंस, तीनों ही केसेस के अंदर जो displacement है ना वो माइनस एच है। तीनों ही कंडीशंस के अंदर जो displacement है वो माइनस एच है। तो यहां पर जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, minus h is equal to positive u times T one minus half into g into T one square. यहां पर ये बनेगी। यहां पर इक्वेशन क्या बनेगी, displacement तो माइनस एच ही है, is equal to velocity minus u है टाइम्स टी टू माइनस का half into g multiplied by T two square. Just इतना सा अंतर है कि यहां पर पॉजिटिव यू था, यहां पर नेगेटिव यू आ गया। और ये वाला जो केस है, केस नंबर थ्री, इसमें क्या होगा, इसमें माइनस एच जो है वो सीधा सीधा किसके इक्वल हो जाएगा, minus half into g into T square. तो हमें इतना तो पता पड़ गया कि टी जो होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा आपके root two h upon g के बराबर। तो समहाउ हमें root two h upon g निकालना है यहां से और यहां से, तो हमारे पास में टी की वैल्यू आ जाएगी। बट एक बार एनालाइज कर रहे हैं हम कि हाँ यार तीनों ही केसेस में आपका displacement कितना है, माइनस का एच। तो एक तो तरीका है कि आपके पास में दो इक्वेशंस हैं, आप इन दोनों को सॉल्व करो। तो सॉल्व करने के अलग अलग तरीके हैं, तो मैं आपको पहले वही वाला तरीका बता देता हूँ, फिर मैं इसका एक शॉर्टकट भी बताऊंगा। तो ये मान लो आपकी इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, और ये मान लो आपकी इक्वेशन नंबर टू। वैसे स्टैंडर्ड रिजल्ट है, आपको तो इतना भी सॉल्व नहीं करना है, एग्जाम में डायरेक्ट टिक करके आना है, ये स्टैंडर्ड केस है। बट फिर भी एक बार मैं समझा देता हूँ क्योंकि सीखने की चीज़ें हैं यहाँ पर। तो हम क्या करते हैं, हम इक्वेशन वन में से इक्वेशन टू को माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमने इक्वेशन वन लिया और इसमें से इक्वेशन टू को हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया, ठीक है। तो माइनस एच में से माइनस एच को माइनस करोगे कैंसिल आउट हो जाएगा, यू टी वन में से इसको माइनस करोगे तो प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा u times T one plus T two आ जाएगा, ठीक है। और जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो मैं क्या करता हूं, माइनस का हाफ इंटू जी तो कॉमन ले लेता हूं, तो अंदर बच जाएगा T one square minus T two square बच जाएगा। और जो T one square minus T two square है, इसको भी मैं क्या लिख सकता हूं, T one plus T two और T one minus T two लिखता हूं। तो मैं यहीं पर एक स्टेप बचा रहा हूं, यहीं पर लिख देता हूं। तो इसको मैं लिख सकता हूं T one minus T two, इसको मैं लिख सकता हूं T one minus T two and T one plus T two, and overall ये कितना हो गया, जीरो हो गया। ओवरऑल कितना हो गया, ये जीरो हो गया। तो आप देखोगे ये जो T one plus T two है ये भी कॉमन आके कैंसिल आउट हो जाएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ से, यहाँ से हमारे पास में जो आएगा वो आएगा T one minus T two, ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका twice of U upon G के इक्वल हो जाएगा। एक तो चीज हमारे पास में ये आ गई, एक तो चीज हमारे पास में ये आ गई। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब यहां तक की चीजें हमारे पास में आ चुकी हैं। ठीक, अभी भी हमारे पास में T1 और T2 की फॉर्मेट में ये नहीं आया, ये निकाल लेंगे तो मजा आ जाएगा। तो अभी तो हमने दोनों इक्वेशंस को माइनस किया है, अब अपन क्या करते हैं, दोनों इक्वेशंस को ऐड करके देखते हैं। तो अपन क्या करते हैं, अब की बार इक्वेशन वन में इक्वेशन टू जो है उसको हम लोग ऐड करके देखते हैं, ऐड करके देखते हैं। तो माइनस एच और माइनस एच को ऐड करोगे कितना हो जाएगा, माइनस का टू एच हो जाएगा। इधर देखो यू टी वन और माइनस यू टी टू का ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये is equal to U times T one minus T two हो जाएगा। और इसको और इसको ऐड करोगे तो अब की बार माइनस का हाफ इंटू जी तो कॉमन आ गया, बचेगा T one square plus T two का स्क्वायर, ऐसे बचेगा। तो अब देखो हमारे पास में जो है उसको अपन कैसे यूज करेंगे। T one minus T two किसके इक्वल है, टू यू अपॉन जी। तो मैं लिखूंगा यहाँ पर माइनस का two H is equal to U times two U upon G, और ये हो जाएगा माइनस का हाफ इंटू जी। ये जो चीज है इसको मैं लिख सकता हूं T one minus T two का होल स्क्वायर। ठीक है, देखो T one minus T two का होल स्क्वायर ये किसके बराबर होगा, T one square plus T two square minus two T one T two के ही तो बराबर हो गए। तो इसको अपन उधर ले जाते हैं तो सिर्फ ये बच गया। तो हम लिख सकते हैं इसको, इसको अपन लिख सकते हैं T one minus T two का whole square plus twice of T one T two, ये लिख सकते हैं अपन इसको। और अब अपन इसको सॉल्व करते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे तो देखो क्या आएगा, यहाँ पर लिया था मैं इसको, सॉल्व करते हैं अपन इसको। तो इधर बच रहा है आपका माइनस का टू एच, इधर बच रहा है आपका two U square upon G. यहाँ पर देखो T one minus T two का होल स्क्वायर, मतलब इसका स्क्वायर करना है अपनों को, तो ये बचेगा माइनस का half into G into four U square upon G square, ये बचा। और फिर अल्टीमेटली बचता है आपका ये, तो इसको अपन इससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस का G times T one T two बचा। अब नोटिस करो, यहाँ पर two u square upon g है, यहाँ पर जी से जी कट गया, टू से फोर कट गया, तो यहाँ पर भी two u square upon g बचा। तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ओवरऑल ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से टी वन टी टू किसके बराबर आया, ये आया आपका टू एच अपॉन जी के बराबर आया। और यही हमें ढूंढना था, यही तो हमें ढूंढना था टू एच अपॉन जी। तो ये हमने यहाँ पर फीड कर दिया और जैसे ही फीड करा तो टी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, root T one into T two, ये आपकी टी की वैल्यू आ गई। अगेन अब सोचो एग्जाम में अगर आप पहली बार ये क्वेश्चन करोगे तो कहां से कर पाओगे। तो एक स्पेसिफिक केस है, ध्यान रखना है आपको, ये इसका प्रॉपर मेथड है कि हाँ तीनों केसेस में आपने displacement की इक्वेशन बनाई, उनको सॉल्व किया एंड आपका काम हुआ। एक इसका डायरेक्ट मेथड भी है, अगर आप एनालाइज करना चाहो तो, कि इसका डायरेक्ट मेथड जो है ना वो और भी काम का है, वो है असली दिमाग वाली चीज जो कि मैं आपको सिखाना चाहता था कि आप इनमें से कोई सी भी एक चीज पकड़ लो। जैसे इस वाले केस को ही पकड़ लो, इस वाले केस में जो इक्वेशन बनी, ये वाली इक्वेशन, इसको मैं दोबारा से लिख रहा हूं। कैसे लिख रहा हूं मैं कि इसको मैं उधर ले जाता हूं तो ये हो जाएगा आपका टी वन स्क्वायर, ठीक है, और या जी टी वन स्क्वायर हो गया, टू तो एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। इसको अपन उधर ले जाते हैं तो माइनस का two u multiplied by T one, ठीक है, और ये माइनस का एच पहले से है यहाँ पर, माइनस का h is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पर इन जनरल टी लेते हैं अपन, ठीक। तो इसके दो सॉल्यूशन निकल के आते हैं, इसके दो सॉल्यूशन निकल के आएंगे और याद करो वो दोनों सॉल्यूशन कौन से होंगे। एक सॉल्यूशन तो प्रॉपर टाइम होगा कि यहां से ऊपर जाके वापस नीचे आने में कितना टाइम लगा, मतलब एक तो सॉल्यूशन टी वन होगा, एक कौन सा होगा कि यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगेगा। इसको आप उल्टा भी कर दो, motion सेम रहती है कि यहां से अगर आप नीचे फेंकोगे तो यहां तक आने में कितना टाइम लगेगा। तो ऑटोमेटिकली जो दूसरा सॉल्यूशन आता है ना हमारा नेगेटिव में, वो हमारा टी टू है। जो हमारा दूसरा सॉल्यूशन आता है वो अगर माइनस साइन हटा दो तो वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वो टी टू को रिप्रेजेंट कर रहा है। और आप नोटिस करो कि यहां पर अगर इसके दो सॉल्यूशन हैं तो क्वाड्रेटिक सॉल्यूशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दोनों सॉल्यूशंस का जो प्रोडक्ट होता है यानी कि टी वन और टी टू, ये किसके इक्वल होता है, सी अपॉन ए के इक्वल। तो यहां पर आ जाएगा माइनस एच, ठीक है, अच्छा यहाँ पे टू एच आएगा है ना एलसीएम, तो माइनस का टू एच अपॉन जी आ जाएगा। माइनस क्यों आ रहा है आपको पता पड़ गया, क्योंकि हमारा एक सॉल्यूशन पॉजिटिव होता है और एक सॉल्यूशन नेगेटिव होता है। तो अगर अपन सिर्फ मैग्नीट्यूड लें, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड लें, हम टी वन और टी टू का मैग्नीट्यूड लें, तो हमें यहाँ पर नेगेटिव साइन लगाने की जरूरत नहीं है। हम सीधा सीधा इसको कितना लिख सकते हैं, इसको टू एच अपॉन जी लिख सकते हैं। ये हो गया।
और यही तो हमें चाहिए था टू एच अपॉन जी, तो टू एच अपॉन जी की जगह अपन डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, T one into T two लिख सकते हैं। तो इतना सब कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है अगर आपकी एनालाइज करने की पावर बहुत स्ट्रांग है। कोई देखता नहीं है, हमेशा अपन क्या करते हैं कि चलो पॉजिटिव सॉल्यूशन आया उसको ले लिया और नेगेटिव साइन को हमने क्या कर दिया, डिस्कार्ड कर दिया। अब मैं आपको सिखा रहा हूँ कि देखो कई बार जो नेगेटिव सॉल्यूशन होता है ना, although it is impractical, but वो भी हमें कुछ ना कुछ सिखा रहा होता है, और वो आपने यहाँ पर देखा। अगेन स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, ये रिजल्ट आपको याद रखना है क्योंकि ये रिजल्ट अगर आ गया क्वेश्चन के अंदर और आप सॉल्व करके आंसर कर रहे हो तो आप वैसे ही हार गए। अगर as it is same question आता है तब तो आपको टिक लगाना है, ठीक है। एक बार ऊपर फेंका टाइम टी वन, एक बार नीचे फेंका टाइम टी टू, तो ड्रॉप करने पे कितना टाइम लगेगा, दोनों का geometric mean root T one T two लगेगा। ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है। कैसे आया सब कुछ आया, पूरी कहानी मैंने सिखाई है क्योंकि सीखने की चीजें हैं कि देखो नेगेटिव सोल्यूशन को भी एनालाइज करना चाहिए, वो क्या कहना चाह रहा है, और आगे भी बताऊंगा मैं आपको ये सब चीज़ें, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको सीखते हुए चलनी है। अब आगे चलते हैं यहाँ से। Rocket is fired vertically from the ground, moves upward with a constant acceleration of 10 meter per second square. After 30 seconds the fuel is finished. 30 second बाद में जाके फ्यूल फिनिश्ड हो गया, तो 30 सेकंड तक कितनी हाइट पर चला गया होगा वो अपन सबसे पहले निकाल लेते हैं। After what time from the instant of firing the rocket will attain the maximum height. बहुत आसान है। तो <clears throat> चलो कैसे करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले तो शुरुआत उसकी कहाँ से हुई है, कह नहीं रखा तो रेस्ट से हुई है, ठीक है। तो इनिशियल speed कितनी है उसकी, जीरो है। इनिशियल speed इसकी कितनी है, जीरो है। acceleration अपवर्ड डायरेक्शन में, upwards with a constant acceleration 10। भाई वो फ्यूल व्यूल बर्न हो हुआ कि जो ओवरऑल acceleration लग रहा है वो ऊपर की तरफ है, तो ए जो हो जाएगा वो भी positive 10 metre per second square हो जाएगा। टाइम कितना दे रखा है हमें, टाइम दे रखा है हमें 30 सेकेंड, टाइम दे रखा है हमें 30 सेकेंड। तो 30 सेकेंड बाद में जब फ्यूल खत्म होगा उस मोमेंट पर इसकी velocity कितनी होगी ये हम लोग एक बार फाइंड आउट कर लेते हैं ताकि प्रॉब्लम हमारे डोमेन में आ जाए। कौन सी इक्वेशन लग रही है सर, ये तो फर्स्ट इक्वेशन लग रही है, बहुत आसान है। V is equal to U plus A multiplied by T, तो ये आ जाएगा आपका 300 मीटर पर सेकेंड, इतनी speed हो जाएगी उस मोमेंट पर। अब उसके बाद में क्या हुआ, फ्यूल तो खत्म हो गया। अब तो सिंपल हमारा motion under gravity का एग्जाम्पल है। ऐसा लग रहा है कि जैसे तुमने किसी चीज को इतनी speed से फेंका है, ठीक है, और वो अपने मैक्सिमम हाइट तक जाने में कितना टाइम लेगी। तो time to reach top most point किसके इक्वल होता है, speed divided by gravitational acceleration. तो 300 डिवाइडेड बाय 10, जीरो से जीरो चला गया, 30 सेकेंड। तो यहाँ के बाद में 30 सेकेंड और लगने वाले हैं। तो आपसे पूछा गया है after what time from the instant of firing, ठीक है, तो time from the instant of firing, from the instant of firing, ये अगर आपको निकालना है तो शुरुआत से लेके 30 सेकंड तक तो फ्यूल बर्न होता रहा और फिर उसके बाद में 30 सेकंड और लगे हमें ऊपर तक जाने में, तो ओवरऑल टाइम कितना हो जाएगा हमारा, 60 सेकंड हो जाएगा। 60 सेकंड के बाद में आपको रॉकेट अपने टॉप मोस्ट पॉइंट पर मिलेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती थी आपसे, मैक्सिमम हाइट पूछी जा सकती थी, ठीक है, आपसे मैक्सिमम हाइट पूछी जा सकती थी कि बताओ मैक्सिमम हाइट कितनी होगी फ्रॉम द ग्राउंड। तो पहले तो अपन क्या करते, 30 सेकंड में हाइट निकालते, तो 30 सेकंड की हाइट कितनी हो जाती, यूटी, तो यू इंटू टी तो हो गया 0, हाफ इंटू acceleration हो गया 10 मल्टीप्लाइड बाय टाइम, तो 30 का स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा, 900 आ जाएगा। ये तो आपकी वो वाली हाइट हो गई जहां पे जाके फ्यूल खत्म हो गया, ठीक है। उसके बाद में ऊपर और जाएगा कितनी speed से, V square upon two G, V square upon two G मतलब 300 का स्क्वायर करोगे तो 300 multiplied by 300 divided by two G मतलब 2 मल्टीप्लाइड बाय 10, इतनी हाइट और जाएगा। तो टोटल हाइट आप निकाल सकते हो यहाँ पर। तो ये 2 से 900 गया 450 टाइम्स, तो यहाँ तो आ गया 4500 प्लस यहाँ पे 0 से 0 चला गया, 2 से ये 15 बार चला गया, 15 तीन पैंतालीस, तो यहाँ पर भी आ गया 4500 टाइम्स, तो टोटल आ जाएगा आपका 9000 मीटर्स, ठीक है। और 9000 मीटर्स का मतलब हो जाएगा 9 किलोमीटर्स, इतनी आपकी मैक्सिमम हाइट हो जाएगी कि ग्राउंड से 9 किलोमीटर तक रॉकेट आपका पहुंच जाएगा। और इसी क्वेश्चन में वैसे तो पूछा नहीं है बट पूछा जा सकता है टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना हुआ, टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना हुआ। तो देखो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कि वापस से जमीन पर आके धड़ाम से गिरने में कितना टाइम लगेगा, तो टोटल टाइम कितना लगा, 30 सेकंड तो लगे फ्यूल को बर्न होने में, ठीक है। फिर उसके बाद में 30 सेकंड और लगे टॉप मोस्ट पॉइंट तक जाने में। टॉप मोस्ट पॉइंट कहां पर मिला हमें, 9 किलोमीटर, 9000 मीटर पर। तो फिर वहां से दोबारा गिरने में फिर तो फ्री फॉल हो गया ना, कितना टाइम लगेगा, रूट के अंदर आ जाएगा 2 इंटू एच, एच का मतलब हो गया 9000 मीटर्स डिवाइडेड बाय जी, जी का मतलब हो गया 10, इतना टाइम हमारा और लगेगा। 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया तो ये आ जाएगा आपका 30 प्लस 30, और यहाँ पर भी 30 तो बाहर आ गया, और सिर्फ और सिर्फ अंदर रह गया आपका रूट टू, तो ये आ जाएगा आपका थर्टी कॉमन ले लो, ठीक है ना, और अंदर बच जाएगा आपका टू प्लस रूट टू, मतलब thirty multiplied by two plus one point four one, मतलब थ्री पॉइंट फोर वन फोर, तो आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा आपका बारह, ठीक है, जीरो तो आ ही गया, बारह पावर चली गई एक, चार, फिर वापस से बारह, फिर पावर चली गई एक, नौ और एक दस, ठीक है, और एक दो तीन, एक दो तीन, one zero two point four two zero seconds, इतना आपका टोटल टाइम हो गया। कैलकुलेशन एक बार आप देख लेना, ठीक है ना, यहाँ यहाँ के आगे की कैलकुलेशन आप देख लेना, हो सकता है मुझसे मिस्टेक हो जाए, मेरा दिमाग पढ़ाते वक्त इतना काम नहीं करता, ठीक है ना, खासकर रिकॉर्डिंग करते वक्त। बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती है कुल मिला के यहाँ पर, ठीक है। टू वन पॉइंट फोर वन तो थ्री पॉइंट फोर वन फोर हो गया, ज़ीरो लगा दिया, बारह पावर चली गई एक, चार, फिर तीन चौक बारह, फिर पावर चली गई एक, तीन दिया नौ और एक दस, और डेसिमल लगाना है हमें, ठीक है। तो one zero two point four two zero seconds हमारा टोटल टाइम हो जाएगा। ये भी हम निकाल सकते हैं, ये भी हम निकाल सकते हैं, ठीक। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, और अब ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए कोई बहुत बड़े क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए, आसान क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे, क्योंकि हमने इतना लेंथ पे जाकर इन्हें डिस्कस किया है। यहाँ से आगे चलते हैं और कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ये देखो, balloon rises from the ground with an acceleration of 1.25 meter per second square. After 8 second, stone is released from the balloon. वही क्वेश्चन है, वो रॉकेट वाला था, यहाँ पर बलून है। तो सबसे पहले तो अपन देख लेंगे कि 8 सेकंड बाद में इसकी speed कितनी होगी बलून की, क्योंकि पत्थर की speed भी फिर वही होगी, ठीक है ना। तो हमें displacement पूछा गया है, distace पूछा गया है, reach the ground, begin to move downwards after being release. देखो ये तो गलत हो गया फोर्थ तो, क्योंकि हमें पता है ऐसा तो नहीं होगा, ग्राउंड के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में देखेंगे तो। टाइम हम चेक कर लेंगे, cover distance of 40 metre in reaching the ground, ये भी हम चेक कर लेंगे, have a displacement of 50 metre, ये भी हम चेक कर लेंगे। तो सबसे पहले तो अपन क्या करते हैं, balloon rises from the ground with an acceleration of this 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 after 8 second. तो हमें acceleration दे रखा है positive 1.25 metre per second square. Initial speed हमें दे रखी है 0, है ना। टाइम हमें दे रखा है कितना, 8 सेकेंड, ठीक है। अब हम दो चीजें निकाल लेते हैं कि 8 सेकंड बाद में velocity कितनी होगी और 8 सेकंड तक जाते जाते आपकी हाइट कितनी होगी, कितनी हाइट तक चला जाएगा 8 सेकंड के अंदर। तो एक बार फर्स्ट इक्वेशन लगाएंगे, ठीक है, ये चारों फर्स्ट इक्वेशन के अंदर आते हैं। तो एक बार हमने लगाई फर्स्ट इक्वेशन, फर्स्ट इक्वेशन लगाई तो v जो है वो कितना आ गया, u तो हो गया जीरो प्लस ए टी, तो eight multiplied by one point two five, चालीस पावर चार, सोलह और चार बीस पावर दो दस, तो दस मीटर पर सेकेंड हो गई हमारी, ठीक है। और हाइट कितनी हो गई हमारी, तो हाइट के लिए अपन लगाएंगे ए यू टी और एच, ये आती है हमारी सेकंड इक्वेशन के अंदर, तो सेकंड इक्वेशन यहाँ पर लगाएंगे, तो हमारी हाइट हो जाएगी यू टी तो हो गया जीरो, हाफ इंटू acceleration हो गया one point two five into time का स्क्वायर हो गया कितना सिक्सटी फोर, तो दो से सिक्सटी फोर चला गया बत्तीस बार, और बत्तीस को वन पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा। मैं एक बार फिलहाल तो कैलकुलेटर का यूज़ कर लेता हूँ ताकि टाइम बचा सके अपन। ठीक है, तो बत्तीस मल्टीप्लाइड बाय वन पॉइंट टू फाइव तो ये आ जाएगा चालीस। क्या बात है, सिंपल सी कैलकुलेशन थी, मैंने फोकट में कैलकुलेटर यूज़ किया, चालीस आ गया। और अब क्वेश्चन हमारे डोमेन में है, अब अब तो क्वेश्चन पता पड़ गया ना कि चालीस मीटर की हाइट पर से तुम किसी को ऊपर फेंक रहे हो, तो have a displacement of fifty metre, cover a distance of forty metre in reaching the ground, total distance जो है वो फोर्टी मीटर है, and reach the ground in four second. तो पहले अपन टाइम की बात कर लेते हैं। तो टाइम हम कैसे निकालेंगे, यहां पर ये velocity है, ये हाइट है, अब इसके आगे कितना टाइम लगेगा, तो टॉप मोस्ट पॉइंट तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, तो वो लगता है v अपॉन जी, जो भी आपकी speed है उसको g से डिवाइड कर दो, तो speed है आपकी टेन और g है आपका टेन, टेन से टेन चला गया, वन, वन सेकेंड का टाइम लगेगा, वन सेकेंड, एक सेकेंड का टाइम और लगेगा। अच्छा, एच मैक्स कितना होगा, ठीक है, इस पॉइंट से और कितनी हाइट तक जाएगा, तो वो हो जाता है आपका v square upon two g, मतलब दस का स्क्वायर करोगे divided by two multiplied by ten करोगे, टेन से टेन चला गया, फाइव मीटर और चला जाएगा। तो मैक्सिमम हाइट फ्रॉम ग्राउंड कहाँ से हो जाएगी, मैक्सिमम हाइट फ्रॉम ग्राउंड ये कितनी हो जाएगी, ये भी हम निकाल सकते हैं, फोर्टी प्लस फाइव तो ओवरऑल फोर्टी फाइव मीटर्स हो जाएगी, फोर्टी फाइव मीटर्स हो जाएगी, ठीक है। और एक बार ये आ गया तो फिर हम टाइम, टोटल टाइम भी निकाल सकते हैं। तो टोटल टाइम कैसे निकलेगा, टोटल टाइम निकलेगा हमारा कि एक सेकंड तो लगा पत्थर को ऊपर जाने में, फिर कितनी हाइट तक चला गया, पैंतालीस मीटर की हाइट तक, वहाँ से फिर गिरने लगा, तो गिरने में टाइम कितना लगता है, 2 multiplied by height divided by g, तो 90 डिवाइडेड बाय 10 9 बचेगा, तो ये आ जाएगा 1 प्लस 3 मतलब 4 सेकेंड। वाकई हमें टोटल 4 सेकेंड का टाइम लगेगा। तो reach the ground in 4 second, option 3 हो जाएगा हमारा करेक्ट, कि वाकई पत्थर जो है वो गिराने के 4 सेकंड बाद में ग्राउंड तक पहुंच जाएगा। आप डायरेक्ट भी निकाल सकते थे इक्वेशन बना के कि इसका नेगेटिव कर लेते, वो आपका displacement होता, ये इनिशियल speed होती पॉजिटिव डायरेक्शन में, इक्वेशन बना के भी यही आंसर आता, सेम क्वेश्चन है। बट अच्छी चीज़ें हैं कि इसमें सारी चीज़ें पूछी गई है ताकि बच्चा एक एक चीज़ निकाले। अब देखो जैसे अब cover a distance of 40 metre in reaching the ground, नहीं, अब हमें एक एक चीज़ पता है कि पहले वो 5 मीटर ऊपर जाएगा और फिर टोटल 45 मीटर नीचे आएगा, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी उसकी, 5 प्लस 45 50 मीटर हो जाएगी। यहाँ पर अगर 40 की जगह 50 दिया होता तो ये ऑप्शन भी करेक्ट हो जाता, ठीक है, कि टोटल 50 मीटर हो जाएगी। अच्छा, have a displacement of 50 metre, ये भी गलत हो गया क्योंकि तुमने 40 मीटर की हाइट से फेंका है, अल्टीमेटली displacement माइनस 40 होगा, जमीन पर पहुंचेगा तो, ठीक है, 50 नहीं हो सकता। तो एक एक ऑप्शन चेक करवाया है उसने, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, हमने डायरेक्ट टाइम निकाले इसलिए हमारा टाइम बच गया, बाकी हम एक एक ऑप्शन चेक करते आ रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो अब आपके लिए नए क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए। थोड़े डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस और करते हैं। Man throws balls with the same speed vertically upwards one after the other at an interval of 2 seconds, दो दो सेकंड के इंटरवल पर फेंक रहा है। What should be the speed of the throw so that more than 2 balls are in the sky at any time. ठीक है, तो ऐसा हो रहा है कि यहां से उसने एक बॉल फेंकी, ठीक है, ये ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है, और इसके 2 सेकंड के बाद में ये तो फर्स्ट बॉल फेंकी, ठीक है, t is equal to 0 पर, फिर इसके बाद में t is equal to 2 second पर आपने दूसरी बॉल को ऊपर फेंका, ठीक है, सेकंड बॉल को आपने ऊपर फेंका, ठीक है, और आपसे क्या कह रहा है, what should be the speed of the throw so that more than two balls, more than two balls are in the sky at any time. मतलब आप जब तीसरी बॉल को फेंकोगे, ठीक है, ठीक है, ये आपका इंटरवल ऑफ 2 सेकेंड्स, तो 4 सेकंड के बाद में जब आप तीसरी बॉल को फेंकोगे, 4 सेकंड के बाद में जब आप तीसरी बॉल को फेंकोगे तो पहली और दूसरी बॉल जो है वो हवा में होनी चाहिए, पहली और दूसरी बॉल जो है वो अभी भी हवा में होनी चाहिए। मतलब जब आप इस हाथ से तीसरी बॉल फेंक रहे हो तो इस हाथ में आपकी पहली बॉल नहीं आनी चाहिए, ठीक है, तो एक तरीके से हिंट दे दिया गया है कि पहली बॉल को जो चार सेकंड पहले आपने फेंका था, ठीक है, उसको वापस से दूसरे हाथ पर आने में, ठीक है, कितना टाइम लगना चाहिए, या तो चार सेकंड लगे या फिर चार सेकंड से ज़्यादा लगे। हम चार सेकंड से ज़्यादा वाला केस लेंगे, चार सेकंड से ज़्यादा लगेगा तो ये इंश्योर हो जाएगा कि हाँ यार दो बॉल्स जो है वो हमेशा हवा में रहेगी। तो हमें पता पड़ गया कि इसका जो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट है, हमें पता पड़ गया कि इसका जो टाइम ऑफ फ्लाइट है, टाइम ऑफ फ्लाइट जो है, अगर तुम चाहते हो कि दो बॉल हवा में रहे तो पहली बॉल का टाइम ऑफ फ्लाइट ज्यादा होना चाहिए, किससे, चार सेकंड से, फोर सेकंड से ज्यादा होना चाहिए। अगर चार सेकंड से पहले तुम्हारी पहली बॉल वापस से हाथ में आ गई, इसका मतलब फिर दो बॉल्स हवा में नहीं रहेगी, ठीक है। तो time of flight should be more than four second. Time of flight का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है टू यू अपॉन जी होता है टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट का। तो ये आपका चार सेकंड से ज्यादा होना चाहिए। तो what should be the speed of the throw so that more than two balls are in the sky, तो निकाल लो, u must be greater than four times g, मतलब four times nine point eight divided by two, two से फोर कट गया दो बार, तो u जो है it must be greater than, तो ये हो जाएगा सोलह, पावर चली गई वन, अठारह और एक उन्नीस, nine point six metre per second, इससे ज़्यादा होनी चाहिए आपकी throwing speed, more than nineteen point six metre per second ये होगी तभी जाके आप इंश्योर कर पाओगे कि आपकी दो बॉल्स हवा में रहें। ठीक, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे इंटरप्रीट नहीं कर पाते इसलिए इन क्वेश्चंस के अंदर गड़बड़ कर जाते हैं। ये देखो, body is projected upwards with a velocity u, it passes through a certain point above the ground after t1 second. ठीक है, the time after which the body passes through the same point during the return journey. ठीक है, मतलब आपने बॉल को यहां से फेंका, बॉल ऊपर जा रही है, ये वाली हाइट ले लो आप कि इस हाइट पर बॉल दो बार आएगी, एक बार तो आएगी इस पॉइंट पर टाइम टी वन पर आएगी, ठीक है, ऊपर जाते समय आएगी एक बार तो, ठीक है। The time after which the body passes through the same point, फिर उसके बाद में जाके ऊपर तक जा रही है और फिर वापस से नीचे आ रही है, ठीक है, ऐसे, तो फिर ये वाला जो टाइम होगा ये हो जाएगा आपका टी टू, ठीक है। तो आपसे पूछा गया the time after which the body passes through the same point during the return journey, कितने टाइम बाद में, मतलब इसका और इसका गैप कितना होगा। T is equal to zero पर आपने फेंका, T is equal to T one पर बॉल यहां पर थी और T is equal to T two पर बॉल वापस से यहां पर है, तो इन दोनों का गैप किसके बराबर होगा ये आपसे पूछा गया, मतलब यहां के बाद में और कितना टाइम लगेगा ये आपसे पूछा गया।
तो देखो कैसे निकालेंगे अपन, हमें पता है यहाँ से लेके वापस नीचे तक आने में कितना टाइम लगता है, वापस नीचे तक आने में, या यहाँ से लेके टॉप मोस्ट पॉइंट तक जाने में कितना टाइम लगता है। ये हमें पता है कि टॉप मोस्ट पॉइंट तक जाने में हमें कितना टाइम लगता है, यू अपॉन जी लगता है। और टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता है हमारा, टू यू अपॉन जी होता है। तो सोचो आपको सिर्फ ये वाला टाइम निकालना है, ये वाला, ये वाला। तो अगर आप इस पूरे टाइम में से, मेरा मेथड अपनाओ, इस पूरे टाइम में से इधर वाला टी वन हटा दो और इधर वाला टी वन हटा दो, तो आपके पास में सिर्फ ये वाला टाइम बच जाएगा, सिर्फ ये वाला टाइम बच जाएगा कि जो पूरा टाइम है, मतलब टू यू अपॉन जी, इसमें से इधर वाला टी वन हटा दो, यहां से लेके यहां तक का टाइम, और यहां से लेके यहां तक का टाइम अगेन टी वन, तो इसमें से ट्वाइस ऑफ टी वन हटा दो आप, तो सिर्फ आपके पास में ये गैप बच जाएगा। तो ये गैप कितना होगा आपका, टू कॉमन ले लो, अंदर बच जाएगा आपका u upon g minus T one, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो twice of u upon g minus T one, that would be your answer, option two is correct. ऐसे आप कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। एक चीज आप और कर सकते हो आप कि आ, लेकिन उसमें भी इस, इस, इस हाइट की रिक्वायरमेंट होगी, ये दिक्कत है, वरना वो भी अच्छा हो जाता कि आप एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाते, उसके दो सॉल्यूशंस होते टी वन टी टू, और उन दोनों का गैप आप निकालते। देखो मान लो ये पॉइंट जो है ये कितनी हाइट के ऊपर है, मान लो ये वाला पॉइंट जो है ये कितनी हाइट के ऊपर है, एच हाइट के ऊपर है, जस्ट एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो इक्वेशन क्या बनती, h is equal to u times t, ठीक है, एंड माइनस का हाफ जी टी स्क्वायर, ऐसी आपकी इक्वेशन बनती, ठीक है। और इसको जब आप रीअरेंज करते तो g into t square minus two u multiplied by t और प्लस का h is equal to zero आता। इसको आप इधर लेके आ गए, इसको भी आप इधर लेके आ गए, यहाँ पे टू एच आएगा, मैं बार बार टू लगाना भूल जाता हूँ, ठीक है। तो इसके दो सॉल्यूशन आते, दोनों सॉल्यूशंस का सम कितना होता, T one plus T two. तो आप बोलते सर दोनों का जो सम है वो होता है b upon minus b upon a, मतलब टू यू अपॉन जी होता, जो कि बहुत ऑब्वियस भी है कि यहाँ से लेके यहाँ तक जाने का टाइम और यहाँ से लेके यहाँ तक जाने का टाइम ओवरऑल ऐड करोगे तो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर आ जाएगा। ध्यान रखना एक तो, ठीक है ना। दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर हो जाता, दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर हो जाता, तो प्रोडक्ट हो जाता आपका सी अपॉन ए, मतलब twice of h upon g के बराबर हो जाता, ठीक। और अब जैसे ही आपके पास में ये चीज़ आ गई तो अब आप गैप भी निकाल सकते हो, T one minus T two भी निकाल सकते हो। तो T one minus T two निकालोगे तो T one minus T two जो है वो आ जाएगा T one plus T two का होल स्क्वायर, मतलब four times U square upon G square minus four T one T two, मतलब माइनस का एट एच अपॉन जी, ये आ जाएगा। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ना, इस, इस रास्ते से नहीं निकलेगा, तो इसको आप छोड़ दो अभी, एक बार के लिए छोड़ दो इसको, एक बार आपके यहाँ पर छोड़ दो। जस्ट देख रहे थे कि हाँ इस तरीके से भी निकल सकता है क्या दोनों के बीच का गैप। बट हाँ कभी कोई और सवाल ऐसा मिल सकता है जहां पर आपको ये अप्रोच यूज करनी पड़ जाए, ठीक है ना। देखते हैं, देखिए कोई सवाल मिलता है तो उसमें अपन करेंगे। अभी तो खैर अपना जो देसी मेथड है वो यहाँ पर काम आ रहा है। और यहाँ से आगे बढ़ते हैं। Stone is dropped from a height h, another stone is thrown up simultaneously from the ground which reaches a height 4h. 4h. The two stones will cross each other after time. कितने टाइम बाद में दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो देखो ऐसे केसेस में कि एक स्टोन को आप ड्रॉप कर रहे हो h हाइट से, ठीक है, और another stone is thrown up simultaneously from the ground which reaches a height 4h, तो दूसरे को तुमने कितनी speed से फेंका पहले तो तुम वो निकाल लो। तो आपको पता है जो मैक्सिमम हाइट होती है वो किसके बराबर होती है, speed का square divided by twice of g. तो यहां से यू स्क्वायर जो होगा वो आ जाएगा आपका एट जी एच आ जाएगा। ये काम आ सकता है हमारे, ठीक है, ये काम आ सकता है। अब पहले ऑब्जेक्ट को आप ड्रॉप कर रहे हो, ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट है आपका, ठीक है, इसको आप ड्रॉप कर रहे हो। मान लो यहां पर आकर ये दोनों मिलेंगे और दूसरे को आप फेंक रहे हो ऊपर, दूसरे को आप फेंक रहे हो ऊपर यू speed से, और मान लो ये दोनों यहां पर आकर एक दूसरे से मिलते हैं, ठीक है, दोनों को साइमल्टेनियसली फेंका है, तो इसकी जो हाइट है, तो ये हाइट कितनी हो जाएगी, तो ये हाइट हो जाएगी हाफ इंटू जी इंटू मान लो टी टाइम लगा तो टी स्क्वायर, इतनी हाइट हो जाएगी इसकी, ये इतना चल चुका है। और इसकी जो है वो हो जाएगी, सेकंड इक्वेशन लगाएंगे अपन, तो ये हो जाएगी U T, U multiplied by T minus का half into G T square, ये इसकी हाइट हो जाएगी कि टी टाइम में ये यहाँ पर पहुंच गया, ये यहाँ पर पहुंच गया, तो दोनों, और दोनों का सम कितना होना चाहिए, दोनों का सम होना चाहिए, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम कितना होना चाहिए, एच के इक्वल होना चाहिए, क्योंकि आपने इसको एच हाइट से ड्रॉप किया। तो सम करो, इससे ये तो कट ही जाएगा, तो सिर्फ बचेगा U T is equal to H.
ठीक है, तो t कितना आ जाएगा आपका, t आ जाएगा आपका h अपॉन u, और u किसके बराबर है, u बराबर है आपके रूट एट जी एच के बराबर। तो यहाँ पर मैंने रख दिया h अपॉन रूट के अंदर eight into g into h, h से रूट h कैंसिल आउट हो गया, तो t के अंदर ऊपर भी आ गया रूट h और नीचे तो एट जी पहले से ही था, तो root h upon eight g आपका आंसर हो जाएगा। Option one will be correct, कोई दिक्कत ही नहीं आई। आगे चलो, stone falls from a balloon that is descending at a uniform rate. अब की बार डिसेंड कर रहा है, ठीक है। The displacement of the stone from the point of release after ten seconds. तो हमें speed दे दी गई है माइनस ट्वेल्व नीचे की तरफ डिसेंडिंग का, acceleration जो है वो हमने ले लिया माइनस नाइन पॉइंट एट, ये भी डाउनवर्ड डायरेक्शन है। displacement कितना होगा ये हमें फाइंड आउट करना है, और टाइम हमें दे रखा है कितना, दस सेकंड। कौन सी इक्वेशन लग रही है, सेकंड इक्वेशन। बहुत सिंपल क्वेश्चन हो गया। तो हमने सेकंड इक्वेशन लगाई यहाँ पर, तो जो displacement है वो आ गया u टाइम्स टी, मतलब माइनस का 120, फिर माइनस का one divided by two, nine point eight multiplied by t square मतलब हंड्रेड। तो एस आ जाएगा आपका माइनस वन ट्वेंटी, ये four point nine times cancel out हो गया तो माइनस फोर नाइन्टी, तो अल्टीमेटली एस आ गया आपका ज़ीरो वन सिक्स, ठीक है। तो displacement मतलब मैग्नीट्यूड निकालोगे तो सिक्स वन जीरो मीटर आ जाएगा। माइनस तो इसलिए आया क्योंकि अपन नीचे की डायरेक्शन वो नेगेटिव ले रहे हैं। बहुत आसान क्वेश्चन, आगे चले यहाँ से। Stone thrown upwards with speed of u from the top of a tower reaches the ground with a velocity three u, ठीक है, थ्री यू से पहुंच रहा है। The height of the tower is, कितनी हाइट होगी टावर की, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है ना। तो नोटिस करो कि यहां पर हमें दे क्या क्या रखा है। इनिशियल speed जो है ना वो है पॉजिटिव यू, और जो फाइनल speed है वो है माइनस का थ्री यू, जमीन से टकराते समय। और इस प्रोसेस में जो ओवरऑल displacement हुआ वो माइनस का एच होगा। कई बार बता चुका हूं कि डायरेक्ट आप कर सकते हो, माइनस का एच हुआ। और जो acceleration लग रहा है वो तो आपका माइनस का जी है ही। कौन सी इक्वेशन लग रही है, थर्ड इक्वेशन लग रही है, तो डायरेक्ट आपने थर्ड इक्वेशन लगाया यहाँ पर और क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। थर्ड इक्वेशन क्या कहती है, इसका स्क्वायर मतलब नाइन यू स्क्वायर, इसका स्क्वायर मतलब यू स्क्वायर, और ट्वाइस ऑफ इन दोनों का प्रोडक्ट, तो plus two into g into h आ जाएगा। ये दोनों प्रोडक्ट हो गए, पॉजिटिव हो जाएंगे। यू स्क्वायर को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा eight u square is equal to two g h, two से ये कैंसिल आउट हो गया, एच आ जाएगा आपका eight u square upon two g, मतलब four u square upon g. ये हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन सेकंड इज करेक्ट। ठीक, तो कई बार ना क्वेश्चन दिखने में कॉम्प्लिकेटेड लगता है कि यार इसमें क्या करेंगे, तुम जितना सिंपल वे में सोचना सीख जाओगे ना मेरे साथ साथ, मैं देखना तुम नोटिस करना, मैं क्वेश्चन को बहुत सिंपल टर्म्स में ब्रेक करने की कोशिश करता हूँ। मतलब मैं ज्यादा हाई फाई कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश नहीं करता, मैं बोलता हूँ कि बेटा जो क्वेश्चन है ना उसको लेके आओ अपनी टीम में, जो तुम्हें आता है उस डोमेन में लेके आओ उसको, ठीक है, तब आएगा मजा तुम्हें खेलने के अंदर। चलो आगे चलते हैं। Body loses half of its velocity on penetrating 3 centimetre in a wooden block, then how much will it penetrate more before coming to rest. तो जो अपना केस वन था कि मान लो हमारी इनिशियल speed कितनी रही होगी, मान लो हमारी इनिशियल speed u रही होगी, ठीक है, 3 सेंटीमीटर चलने के बाद में मतलब displacement कितना हो गया आपका, 3 सेंटीमीटर हो गया। मीटर में मत कन्वर्ट करो इसको, सेंटीमीटर ही रहने दो। आपकी फाइनल speed कितनी हो गई, आधी रह गई, मतलब u डिवाइडेड बाय 2 रह गई। तो हम सबसे पहले ये निकालेंगे कि यहाँ पर जो रिटार्डेशन वर्क कर रहा है वो कितना आएगा, सबसे पहले ये निकालेंगे। थर्ड इक्वेशन लग जाएगी यहाँ पर, तो हमने यहाँ पर थर्ड इक्वेशन लगाई और सबसे पहले रिटार्डेशन निकाला। फाइनल velocity का स्क्वायर मतलब u square upon four, initial velocity का स्क्वायर मतलब यू स्क्वायर, और प्लस ट्वाइस ऑफ ए हमें निकालना है और एस हो जाएगा हमारा 3 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यू स्क्वायर को इधर लाएंगे तो minus three u square upon four is equal to a multiplied by six centimetre, ठीक है। तो ए जो है वो आ जाएगा हमारे पास में 3 से 6 चला गया दो बार, तो ए आ जाएगा माइनस का u square, u square two नीचे चला गया तो माइनस का u square upon eight centimetre. अभी अपन सेंटीमीटर में लेके चल रहे हैं सब कुछ, ताकि यूनिट कन्वर्ट करने की जरूरत ना पड़े। इतना हमारा रिटार्डेशन आ गया, ये हमारा रिटार्डेशन वर्क कर रहा है। अब ये पूछा है कि then how much will it penetrate more before coming to rest. तो आप या तो शुरू से स्टार्ट कर लो या यहां से स्टार्ट कर लो कि अब की बार आपकी इनिशियल speed कितनी है, u बाई टू। अब की बार आपका acceleration कितना है, माइनस का u square upon eight centimetre, ठीक है। अब की बार आप displacement निकालना चाहते हो कि और कितना चलेगा, और फाइनल speed कितनी हो गई अब की बार, जीरो, रुक गया।
अगेन थर्ड इक्वेशन लगाई आपने, तो यहाँ पर आपने थर्ड इक्वेशन को लगाया और आपके पास में आंसर आ गया। फाइनल velocity का स्क्वायर हो गया zero is equal to initial velocity का स्क्वायर हो गया यू स्क्वायर अपॉन फोर, और यहाँ पर जब वैल्यू रखेंगे तो माइनस आ जाएगा two multiplied by U square upon eight centimetre multiplied by जो भी हमारी डिस्टेंस आएगी एस, वो हम निकाल सकते हैं। तो एस कितना आएगा, ये दो से चार कट गया तो यू स्क्वायर से यू स्क्वायर भी कट गया। आप ऐसे लिख लो कि U square divided by four centimetre multiplied by S, U square upon four centimetre multiplied by S, ये किसके इक्वल हो गया, यू स्क्वायर अपॉन फोर के इक्वल हो गया। यू स्क्वायर से यू स्क्वायर चला गया, चार से ये चला गया, तो एस आ जाएगा आपका वन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर और चलेगा ऑब्जेक्ट। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ठीक है। Ball is release from the top of a tower of height h metres, release किया है उसको, है ना। It takes t seconds to reach the ground, है ना। What is the position of the ball at t by three second? तो वन थर्ड मत कर देना, ठीक है ना। मैंने बताया था हर कॉन्जिक्यूटिव टाइम में अलग अलग डिस्टेंस चलता है, ठीक है ना। तो टी सेकेंड लग रहा है उसको ग्राउंड तक जाने में। तो एक तो हमें ये पता पड़ गया कि टी जो है हमारा वो किसके इक्वल है, वो root two h upon g के इक्वल है, ठीक है। एक तो हमें पता पड़ गया, ऐसा क्वेश्चन हमने पिछले लेक्चर के अंदर भी करा था। अब हमसे पूछा गया है what is the position of the ball at t by three second, और फ्रॉम द ग्राउंड निकालनी है हमें, फ्रॉम द ग्राउंड। तो अपन पहले तो from the point of release निकाल लेते हैं। तो पॉइंट ऑफ रिलीज से जो पोजीशन है एच डैश, ठीक है, फ्रॉम ड्रॉपिंग पॉइंट, है ना, पहले अपन ये निकाल लेते हैं तो सिंपल रहेगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है हाफ इंटू जी इंटू इसका वन थर्ड करना है, तो t square by nine, t by three का स्क्वायर करोगे तो टी स्क्वायर बाय नाइन हो गया, ठीक है। टी की जगह आप ये रख सकते हो, तो ये आ जाएगा half into g multiplied by one by nine, ठीक है, वन बाय नाइन, और टी स्क्वायर की जगह आप रख सकते हो टू एच अपॉन जी। तो यहाँ पे जी से जी गया, टू से टू गया, तो अल्टीमेटली आ गया आपका h divided by nine, ultimately आ गया आपका एच डिवाइडेड बाय नाइन। तो ये तो ड्रॉपिंग पॉइंट है, फ्रॉम ग्राउंड अगर निकालोगे, फ्रॉम ग्राउंड अगर निकालोगे तो ये आ जाएगा आपका h minus h by nine, मतलब eight h divided by nine, ये आपका आंसर। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा यहाँ पर करेक्ट। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये तो, ये सब JEE के अंदर आए हुए क्वेश्चन हैं। Car starting from rest accelerates at the rate f through a distance s। ठीक है, तो एक तो हमें पता पड़ गया कि जो डिस्टेंस s है वो किसके बराबर हो जाएगी, रेस्ट से स्टार्ट हुई है, तो एक तो अपनों को ये पता पड़ गया कि half into acceleration multiplied by जो भी टाइम लगा आपका, मान लो टी वन टाइम लगा, इसका स्क्वायर। ठीक है, ठीक है, तो एक तो ये हो गया, एक तो ये हो गया कितनी डिस्टेंस, और यहां तक आते आते हमारी speed कितनी हो गई, F multiplied by T one हो गई। एक तो चीज हमें ये पता पड़ गई। Then continues at constant speed for time t, फिर इसी speed से चलता रहा। ठीक है, तो ये तो हमारी पहली डिस्टेंस थी, फिर इसके बाद में और फर्दर डिस्टेंस कितनी चली, ठीक है, तो फिर एस डैश ले लेते हैं अपन, तो वो हो जाएगी इतनी speed से चल रहा है, ठीक है, then continues at constant speed for time t, तो और फर्दर जो डिस्टेंस हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी, इसको सीधा सीधा टाइम टी से मल्टीप्लाई कर दो, F into T one multiplied by T, इतनी डिस्टेंस और चल लिया, इतनी डिस्टेंस और चल लिया, ठीक है। और अभी भी velocity कितनी है, अभी भी velocity इसकी F multiplied by T one ही है। Then deaccelerates at the rate of F by two to come to rest. अब की बार उसका डी एक्सेलरेशन हो रहा है, तो इतनी speed से वो जीरो पर आ रहा है, तो उल्टा ले लो, जीरो से इतनी speed तक जा रहा है, बट अब की बार acceleration कितना है आपका, अब की बार acceleration एफ बाई टू है, तो फर्दर जो डिस्टेंस होगी उसकी वो हो जाएगी हाफ, अब की बार acceleration कितना है आपका, एफ बाय टू है, और मान लो T one time T two time लगा तो टी टू का हो गया यहाँ पर स्क्वायर, इतनी हमारी डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है ना। और हमारी जो speed है v is equal to f times T one, अगर आप उल्टा लिखोगे कि भाई अभी तो इतनी speed से जीरो पर जा रहा है, कितने डी acceleration से, एफ बाई टू से, उल्टा करो कि जीरो से इतनी speed पर आ रहा है और कितना टाइम ले रहा है, टी टू टाइम ले रहा है, तो आप ऐसे लिख सकते हो F divided by two multiplied by time T two, तो यही चीज इसके बराबर भी हो जाएगी, ठीक है। सोच के देखो, मतलब कई बार बच्चों को समझ में नहीं आता कि आप जीरो पर थे और जीरो से आप कितनी speed पर जा रहे हो, आप v बराबर f times T one speed पे जा रहे हो, आपको टाइम कितना लगा, टी वन लगा, और यहां पर acceleration कितना है, f है, और फिर यहाँ से रेस्ट पर जा रहे हो, यहाँ से वापस रेस्ट पर जा रहे हो, जीरो पर जा रहे हो। अब की बार टाइम कितना लगा टी टू, अब की बार डी acceleration कितना है एफ बाय टू। तो ये एरो आप उल्टा भी तो कर सकते हो, जैसे आपने यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए डिस्टेंस निकाली, सीधा सीधा हाफ इंटू acceleration टाइम का स्क्वायर, velocity निकाली सीधा सीधा acceleration मल्टीप्लाइड बाय टाइम। वैसे आप यहाँ से लेके यहाँ तक भी तो कर सकते हो, सीधा सीधा आप डिस्टेंस निकाल सकते हो half into acceleration multiplied by time का स्क्वायर, तो टी टू लगा, और सीधा सीधा velocity निकाल सकते हो acceleration मल्टीप्लाइड बाय टाइम। यही तो करना है हमें, ठीक है। तो हमसे पूछा है if the total distance traversed is fifteen S, तो एस की वैल्यू कितनी होगी, वो हमें टी की फॉर्मेट में निकालना है, मतलब इस वाले टाइम की फॉर्मेट में हमें निकालना है, ठीक है। तो देखो वैसे तो हमारा जो टोटल टाइम है वो कितना हो जाए, टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, तो इन सबको ऐड करते हैं अपन, तो इन सबको ऐड करेंगे तो एक चीज़ यहाँ से नोटिस करना आप, एक चीज़ यहाँ से नोटिस करना कि T one divided by T two जो है, एफ से एफ तो कट गया, तो T one divided by T two जो है वो कितना आ जाएगा आपका वन बाय टू आ जाएगा। एक तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि टी वन को आप वन मान सकते हो और टी टू को आप टू मान सकते हो, दोनों का रेशियो वन बाय टू है, ठीक। और अब अपन चलते हैं हमारे टोटल डिस्टेंस के ऊपर। तो टोटल डिस्टेंस हमारी फिफ्टीन एस है, ठीक है। तो फिफ्टीन एस का मतलब इन तीनों को ऐड करते हैं, तो ऐड करने पर हमें मिलेगा हाफ इंटू एफ, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय वन का स्क्वायर, ठीक है, plus F multiplied by one multiplied by T, ठीक है, और ये हो जाएगा one by four multiplied by F multiplied by two का स्क्वायर। ये ओवरऑल हमें कितना दे रखा है, फिफ्टीन एस दे रखा है, फिफ्टीन एस दे रखा है। तो यहाँ से हमारे पास, अच्छा ऐसे मत करो यार इसको, अपन डायरेक्ट वैल्यू नहीं रखेंगे यहाँ पर, जस्ट इक्वेशंस को मैनिपुलेट करना है हमें, है ना। एक तो ये आ गया कि टी वन और टी टू का रेशियो इतना होगा, फिफ्टीन एस है, fifteen times S, okay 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 okay.
हम्म तो if the total distance traversed is fifteen S, अब इसको अपनों को इंटरप्रीट करना है, देखो कैसे इंटरप्रीट करेंगे। तो वो ठीक है, टी वन टी टू का रेशियो तो आ गया हमारे पास में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बीच में ये वाली डिस्टेंस है, इसी को हमें मैनिपुलेट करना है। अगर अपन डायरेक्ट ग्राफ से करें तो फिफ्टीन एस टोटल टाइम, रुको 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 रुको, half F T one square F T one T two, half F by two T two square, T one by T two का रेशियो आ गया। टी वन और टी में कोई रिलेशन नहीं है। टोटल डिस्टेंस हमारी फिफ्टीन एस है। चलो तो अपन क्या करते हैं, थोड़ा लंबा मेथड तो है बट निकालते हैं एक बार के लिए। हम स्ट्रेट फॉरवर्ड इन तीनों को ऐड करते हैं, ठीक है। तो ऐड किया तो कितना आ गया, हाफ, ऐड करने पर आ गया आपका हाफ एफ, ठीक है, इंटू टी वन स्क्वायर, ये आ गया पहली डिस्टेंस। फिर F multiplied by T one multiplied by T, ये दूसरी डिस्टेंस आ गई। और तीसरी डिस्टेंस आ गई हमारी एफ डिवाइडेड बाय फोर, और टी टू की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, ट्वाइस ऑफ टी वन रख सकता हूँ। तो ट्वाइस ऑफ टी वन रखूंगा तो ये आ जाएगा फोर टाइम्स टी वन का स्क्वायर, है ना भाई। एफ बाय फोर तो था ही, टी टू की जगह मैंने ट्वाइस ऑफ टी वन रखा, और ये टोटल मिला के कितनी है, फिफ्टीन एस है, ठीक है। अब क्या करें, मतलब करना पड़ेगा हमें। तो ओवरऑल टी वन की फॉर्मेट में हमारा आंसर आ जाएगा, मतलब टी वन को टी की फॉर्मेट में निकाल के फिर यहाँ पर रख देंगे तो ये आ जाएगा। अगर आप गौर करोगे तो ये आ जाएगा आपका, <clears throat> इसकी जगह भी half T one square S रखी थे, तो देखो चार से चार कट गया, ठीक है, और यहाँ पर हाफ है, मतलब half F T one square, यहाँ पर एफ टी वन स्क्वायर है, तो टोटल हो जाएगा three by two F into T one square, ये हो जाएगा। फिर यहाँ पर F into T one into T, ये हो जाएगा। और एक है हमारे पास में फिफ्टीन टाइम्स एस, और एस का मतलब खुद क्या है, half into F times T one का स्क्वायर है, ये है हमारा एस, ठीक। तो या फिर आप यहाँ पर भी कर सकते हैं, बट ठीक है एक बार अपनों को करना पड़ेगा, टी वन को टी की फॉर्मेट में निकालना पड़ेगा। तो एफ तीनों में कॉमन आके कैंसिल आउट हो गया, फिफ्टीन बाई टू में से थ्री बाई टू को माइनस करेंगे तो ट्वेल्व बाई टू मतलब सिक्स बच जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, T one multiplied by T is equal to six times T one का स्क्वायर, ये बचेगा। और यहाँ से आपके पास में आ गया कि टी वन जो होगा वो हो जाएगा आपका, टी वन से टी वन कैंसिल आउट हो गया, टी डिवाइडेड बाय सिक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टी वन, ठीक है। और जैसे टी वन आ गया आपके पास में टी बाय सिक्स, तो यहाँ पर रखोगे तो एस किसके बराबर आ जाएगा, एस आ जाएगा आपका half into F into T by six, मतलब T square divided by thirty six, मतलब ये आ जाएगा आपका one by seventy two multiplied by F multiplied by T square. ऐसे आप कर सकते हो इस क्वेश्चन को। ऑप्शन डी जो है वो हमारा हो गया करेक्ट, ऑप्शन डी जो है वो हमारा हो गया correct, one by seventy two F times T square, ये हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब अभी वही ना, अभी कुछ ऐसा क्लिक नहीं कर रहा, कुछ स्मार्ट तरीका क्लिक नहीं कर रहा है, कुछ ना कुछ तो इसका स्मार्ट तरीका भी होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन को बहुत छोटे तरीके से किया जा सकता है यार, पता नहीं क्यों नजर नहीं आ रहा अभी, पता नहीं। आप बच्चे ढूंढना देखें किसी को कोई छोटा तरीका नजर आए तो, है ना। मतलब ये एनालाइज जो किया है वो अपने ने बिल्कुल सही किया है, टी वन टी टू का जो रिलेशन निकाला है बिल्कुल सही किया है, बट ये जो आगे अपन इक्वेशन वगैरह बना रहे हैं ना, इसकी जगह कुछ तो झोलझाल किया जा सकता है डायरेक्ट। अभी मेरे को क्लिक नहीं हो रहा, आप बताना मुझे, है ना, अगर आपको हो जाए तो। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन ही था ये हमारा जिसमें हमें टाइम लग रहा था। वेल, हो सकता है <clears throat> आज का जो लेक्चर है वो आपको आ, थोड़ा सा लोडिंग लगा होगा दिमाग के ऊपर, बट सारे क्वेश्चन, सारी प्रॉब्लम्स जो थी वो पॉपुलर प्रॉब्लम्स है, सिखाने वाली प्रॉब्लम्स है, एंड आई होप आप सभी लोगों की जो अंडरस्टैंडिंग है motion under gravity की, motion under constant acceleration की, वो और ज़्यादा इंक्रीज हुई है। देखो अंडरस्टैंडिंग तो ऑलरेडी है, अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर देख लिया, अभी वाला लेक्चर देख लिया, मेन चीज़ है कॉन्फिडेंस इंक्रीज होना। तो जब आपने देखा कि यार सारे क्वेश्चंस में नया कॉन्सेप्ट कुछ नहीं है, बस केवल और केवल जो हमारे पास में इक्वेशंस हैं उन्हीं को हमें स्मार्ट तरीके से अप्लाई करना है, और यही subhash sir हमें सिखा रहे हैं, तो आपके लिए काम और आसान हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ लेक्चर आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताना। और जो आखिरी क्वेश्चन है, कई बार ऐसा होता है ना कि शिष्य जो है वो गुरु से भी आगे निकलते हैं, तो हो सकता है आप में से कोई बच्चा रेक्टिफाई करे कि देखो सर इसको और छोटे तरीके से किया जा सकता था। मैं तो खैर बता ही दूंगा आपको अगले लेक्चर के अंदर, अभी रिकॉर्ड करते समय क्लिक नहीं करना मुझे, तो वो भी आप बता सकते हो कमेंट्स के अंदर। बाकी लेक्चर कैसा लगा ये तो ज़रूर बताना है आपको। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, see you all in next class. जय हिंद।